Hi guys, welcome back to another video So guys, आज मैं आपके सामने ले किया है हूँ आपके ले किया हूँ एक बहुत ही कमाल किसम का low pass filter circuit बहुत ही simple सा ठीके जी, ये है जी summer electronics की तरफ से और ये है जी 4558 operational amplifier based circuit dual inline package याने के dip का जो IC होता है dual inline package, 4558 इसमें use हुआ है और most of the applications, जो के subwoofer applications होती है उसमें यही वाला जो operational amplifier है, ये use हुआ होता है kit के बारे में बात की जाए तो एक बिल्कुल simple सा design है, जो के हमें fixed frequency देता है और operate होता है ये 12 plus 12 volts के ओपर यहाँ पर regulator वगरे नहीं दिये वे, मैंने जो आपको last time video मैंने जो अकल upload की थी उसमें मैंने आपको ये बताया था kit को दिखाया था मैंने, ये मेरे पास भी यहाँ पर पड़ी भी है इस वाली kit में और इस वाली kit में ज़्यादा फरक नहीं है इसका जो difference है, वो मैं next video में लेके आँँगा बस difference main यही है कि इसके अंदर जो voltage regulation है वो यूज़ भी है और इस kit के अंदर voltage regulation यूज़ नहीं हुई भी आपने इसको अगर यूज़ करना होगा तो या अगर आप 12 plus 12 के ओपर काम कर रहे हैं तो आप ये kit को directly यहाँ पर जो है वो रन कर सकते हैं, voltage देखें लेकिन अगर आप 12 volts से उपर काम करें 25 plus 25 या इसके उपर कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर regulator की जरुवत है, यहाँ पर आपने regulator लगाना है क्योंकि regulators का इसके अंदर यूज़ नहीं किया गया, ना ही कोई जिनर डावट की protection दी भी है, so guys, design बिल्कुल simple है, और जहां तक मैंने इसको read किया है, तो मुझे अच्छा लगा है, और इसका बाकी हम जब review करेंगे, detailed, practical review करेंगे तो हम इसकी performance को test करेंगे, फिर हमें idea होगा कि इसकी performance किस फ्रिक्वेंसी की fixed है, और यहां पर आप देख सकते हैं, हमें मिलता है volume control, यानि के base control, इससे हम करेंगे, यह potential meter लगावा है, जो के है 50K का, ठीक है जी, और बाकी, आप यहां पर देख सकते हैं, कि इसमें जो input and output है, वो बिल्कुल, जो है, वो easily हमें पता चल रही है, यहां पर हमने इसके 12 plus 12 volts, जो है, वो प्रोवाइड करने है, DC volts, यहां से हमने audio input प्रोवाइड करनी है, और यहां से हमने इसकी output ले रहनी है, ठीक है जी, और input का pattern वगएरा सारा कुछ आपको पता चल देगा, कि ground कहां पर है, और सब कुछ, जो इसके connections है, वो जब हम करेंगे, तिन आपको, मैं clearly, जो है, जो जब connections के practically करूँगा, तिन आपको मैं समझा भी दूँगा, वैसे आपको समझ भी आजएगी, इसकी, इसको देख की, किसके किस तरह से आपने connections वोगएरा, जो है, वो, करने हैं, तो इसका मैं बहुत ही जल्द आपके सामने, अपनी जो next videos होंगी, उसमें एक detailed review लेक्या होंगा, जिसमें हम इसकी testing वोगएरा भी, वो करेंगे, ठीक है guys, तो thanks for watching the video, अगर आप चाहते हैं कि इस तरह की interesting products में आपके लिए लेकियाता हों, उनका review करता रहों, तो आपने मुझे comments में जुरूर बताना है, और जाते जाते वीडियो को like और channel को subscribe जुरूर करके जाएगा, तो मिलते हैं next video में, take care and goodbye.